जब धलती है दिल का काटा निकाल पे माना है दिल लल अखिया निलान निया दगाना है दगाना दे में तेवर पाला चे मेरी बाउं में मेरी बाउं में रुसवाई तुझे को मेहनास के मताबिक मलक तरन्म नुर जहाँ जब बिसतरे मर्क पर थी तो वो उन से हस्पिताल मिलने गई मेडम बीमारी की वज़ से इंतहाई कमजोर हो चुकी थी लेकिन इसी हालत में भी वो मेहनास के साथ खंद पेशानी से पेशाय और नही फावाज में फरमाईश की के मेहनास उन्हे अपना नगमा दियार गेर में केसे बसर होगा सुनाए मेहनास का कहना था कि उन्होंने मलक तरन्म की ये खुआश रद नहीं की जैसे जैसे वो गुन गुनाती रही नूर जहाँ की आंके बीगती चली गई आंसों के एक सहलाब ता जो मलक तरन्म की आंकों से बहता ही चला गया इतना प्यार करेंगे हम दोनों इतना तेरे मेरे प्यार की बूल ना रहेंगे निजारे ना रहें वक्त गुजर तेरे नाल ओ अबादत तेरे दोस्तों गुलोकारी में कोई शार्ट कट नहीं काम्याब वही होता है जो सुरो पर अबूर रखे जिसका रियास गेहरा हो जो पके अरागों को अदा करने की खूबी जानता हो ये कहना था सुरो की शेहजादी महनास का एक मरतबा उनोंने कहा था कि पाप गुलोकारी कोई बहुत बड़ा फन नहीं असल गुलोकार तो वह जो उन्चे और नीचे सुरो में नगमा सराई करे गुलोकार महनास ने इस दोर में अपने लिए अलग और मुनफरिद जगा बनाई जब पाकिस्तानी फिल्म नगरी में नूर जहाँ, नाहीद अख्तर और रोना लेला जैसी गुलोकारों का तोती बोलता था गुलोकारी का शोक वालदा और मुगनिया कजन बेगम की वज़ा से विरसे में मिला लेकिन बरसों के रियाज और पिर अन तक महनत लगन से महनाज ने वालदा के बरक्स बलंद मकाम पाया गीत हो गजल हो या पिर हलका पुलका नगमा या तराना महनाज ने हर सनप में ढूप कर गुलोकारी की क्या ये कम कमाल नहीं के उन्हों ने 332 फिल्मों के लिए गीत गाए कानों मेरस गोलने वाले गीत मुझे दिल से ना बुलाना वादा करो साजना मैं जिस दिन बुला दू मेरा प्यार भी तू बीते बरसों में कोई भी जहन से निकाल नहीं पाया मेहनास को ये एजाज भी हासिल रहा कि वो 1977 से 1993 सी तक दिलों के तार चेलती हुए अपनी आवास पर मुसल सल साथ बरस तक बेहतरीन गुलोकारा के निगार एवाड की हगदार टेहरी जबके मजमूरी तोर पर उन्होंने दस बार ये एवाड अपने हाथों में थामा मेहनास का फनी सपर 970 की धाई में रेडियो से शूरू हुआ और अप्तिदा में ही उन्हें मेहधियसन के बाई पंडित गुलाम गादर की तर्टीब दी हुई मुसीखी पर गुलोकारी का मौका मिला इस गीत को मेहनास ने किसी मंजी हुई गुलोकारी की तरह गाया तो नगमा ही नहीं वो खुद भी मशूर हो गई जबी उनकी शोहरत टीवी प्रोडियूसर अमीर इमम तक पहुंची जन्होंने मेहनास के गेर मामूली फन को और निकार कर पेश करने की ठानी सुहिल राना का बतोर मौसीकार जबके सरवर बारा बंक्वी के कलाम का इंतिखाब हुआ गीत नेना जाकते रहना को जब टीवी पर प्रोग्राम नगमाजार में पेश किया गया तो मेहनास की शोहरत फिल्मी दुन्या तक जा पहुंची इस गाने ने मेहनास को मकबूलियत की राहों पर गामजन कर दिया जिसके बाद शूरू हुआ मेहनास का वो काम्याव फनी सपर जो चार धायों तक पेला रहा कराजी के सरस्यत काली से बीए करने के बाद नोक्री की गरस से बाकाइदा टाइपिंग सी की वालदा की खायश और गरीलों का पालत पूरी करने के लिए खातिर उने मजबूरन गलोकारी का रोख करना पड़ा महनास की खुश्किस्मती ही कहिए के उने अब्तिदा से निसार बजमी रोबिन गोश नाशाद सुहेलराना और एह हमीद जैसे मुसीकारों का साथ मुयस्सर रहा जिनोंने महनास को महनास बनाने में अपनी तमाम तर सलाहियतों का इस्तिमाल किया महनास को खुदरों बन गोश और बजमी साथ की तर्टीब दी हुई दुने पसंदी बिलखसूस मुसीकार बजमी ने महनास से बड़े खुबसूरत और मसहूर कुन गीत गवाए महनास का पहले सूपर हेड़ गीत मेरा प्यार तेरे जीवन के संग रहेगा भी बजमी साथ की ही तखलीक थी मेरा प्यार तेरे जीवन के संग रहेगा महनास का गीत हर बड़ी अदाकारा पर फिल्म आये गया दिल्चस बात यह है के एक गाने के लिए महनास ने कामेडियन मनवर जरीब तक के लिए पसे पर्दा गुलुकारी की यह 1975 में लगने वाली फिल्म शरा रगती जिसके एक गाने के लिए मनवर जरीब ने रकासा का बहरूब बदलाता महनास जिन्दगी बर तनहा रही उनकी गुपतगों से यह तास्थर जरूर मिलता था कि वो खुद शादी की खौईश मनती लेकिन वालिद और वाल्दा की वपात के बाद चार बाईयों की जिमेदारी उटाने के लिए वो फिल्म नगरी में हद दर्जा मसरूप हो गई उनके मताबक शादी की नहीं जाती हो जाती है और यह सब अल्ला के काम होते है गर की गाड़ी कैंच थे कैच थे जब उन्होंने पीचे पलट कर अपनी निजी जिन्दगी की तरफ देखा तो वहां उनके लिए कोई जगा नहीं थी वो अपनी जिन्दगी को अपने ही गीप अपने लिए तो जीती है सब जहां में है जिन्दगी का मकसद औरों के काम आना से ताबीर करती मेहनाज ने मुक्तलिब शौरा एक किराम की घजलों को भी कमाल खूबी से गाया बिलगसूस अहमद फरास के कलाम अपके तजदीदे वफा का नहीं इमका जाना तो जिसे उनकी पहचान बन गया उनका कहना था कि गेर मुल्की शौर्ज में खास तोर पर इस घजल की फरमाईश की जाती किसी अजीब बात है कि मेहनास को फिल्मी गुलुकारी पसंद नहीं थी बलकि वो स्टेज शोस पर फर्फाम्स पसंद कर दी क्यूंकि वहाँ पूरां दाद जो मिल जाती मुहतरमा बेनजीर बट्टू जब 1988 के इंतखाबात में काम्याब हुई और उनके वजिर आजम बनने के कवी अमकान पैदा हुए तो खसूसी तोर पर जमीली दिन आली ने गीत हम माए हम बहने हम बेटिया लिका जिसे इंतहाई कलील मुद्ट में मेहनास की आवाज में रिकार्ट किया गया बेनजिर बट्टू ने जैसे ही वजिर आजम का हल पुटाने का अमल मुकमल किया तो पी टीवी ने पौरण इस गीत को नशर करके बेनजिर बट्टू को खिराज तहसीन पेश किया गलोकारा नाहीद अख्तर मलके तरनम नर्जहा उनके फन और काम की मतारिफ रही महनास का कहना तक नाहीद अख्तर पुर इतिमाद गुलोकारा है जो अगर गलिद भी गा रही होती तो उस पर डड़ जाती एक जमाने में उनकी और नाहीद अख्तर की बाचीट तबील अरसे तक बंद भी रही बाद में जब गलिद पेहमिया दूर हुई तो दोनों गेहरी सहेलिया बन गई